एक दिन की बात है, एक गरीब परिवार में माँ बहुत परेशान होकर अपने पति से बोली, हमारा एक समय का खाना भी पूरा नहीं होता और बेटी दिन ब दिन बड़ी होती जा रही है। गरीबी की हालत में उसकी शादी कैसे करेंगे? ये सुनकर बाप भी विचार में पड़ गया। दोनों ने दिल पर पत्थर रखकर एक कठोर फैसला किया कि अगले दिन बेटी को मारकर दफना देंगे। अगले दिन सूरज निकला। माँ ने अपनी बेटी को खूब लाड़ प्यार किया, अच्छे से नहलाया और बार बार उसका सिर चूमने लगी। ये देखकर बेटी ने कहा, माँ, मुझे कहीं दूर भेज रहे हो क्या? आज तक आपने मुझे ऐसे कभी प्यार नहीं किया। माँ केवल चुप रही और रोने लगी। तभी उसका बाप हाथ में फावड़ा और चाकू लेकर आया। माँ ने लड़की को सीने से लगाकर बाप के साथ रवाना कर दिया। रास्ते में चलते चलते बाप के पैर में कांटा चुभ गया। बाप एकदम से नीचे बैठ गया। बेटी से ये देखा नहीं गया। उसने तुरंत कांटा निकालकर अपनी फटी चुनरी का एक हिस्सा पैर पर बांध दिया। बाप और बेटी दोनों जंगल में पहुंचे। बाप ने फावड़ा लेकर एक गड्ढा खोदने लगा। बेटी सामने बैठी बैठी देख रही थी। थोड़ी देर बाद गर्मी के कारण बाप को पसीना आने लगा। बेटी बाप के पास आए और पसीना पोंछने के लिए अपनी चुनरी दी। बाप ने उसे धक्का देकर कहा, तू दूर जाकर बैठ। थोड़ी देर बाद जब बाप गड्ढा खोदते खोदते थक गया तो बेटी दूर से देख रही थी। जब उसे लगा कि पिताजी थक गए हैं तो पास आकर बोली, पिताजी, आप थक गए हैं, लाओ फावड़ा मुझे दो, मैं खोद देती हूँ, आप थोड़ा आराम कर लो, मुझसे आपकी तकलीफ नहीं देखी जाती। यह सुनकर बाप की आंखों में आंसू आ गए। उसने अपनी बेटी को गले लगा लिया। बाप बोला, बेटा, मुझे माफ़ कर दे, ये गड्ढा मैं तुम्हारे लिए ही खोद रहा था और तुम मेरी चिंता कर रही हो। अब जो होगा सो होगा, तुम हमेशा मेरे कलेजे का टुकड़ा बनकर रहोगी। मैं खूब मेहनत करूंगा और तुम्हारी शादी धूमधाम से करूंगा। बेटी भगवान की अनमोल भेंट होती है, इसलिए कहा जाता है कि बेटा भाग्य से मिलता है और बेटी सौभाग्य से। बेटी का महत्व परिवार और समाज में अतुलनीय है। आइए हम सब मिलकर बेटियों का सम्मान करें और उन्हें स्नेह और आदर दें।